हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पर स्वागत है। तो friends, RRB NTPC court case update, court case का क्या हुआ, क्या इससे एग्ज़ाम में देरी होगी? पिछले तीन चार दिन से आप लोग लगातार कमेंट कर रहे हैं कि मैं कोई अपडेट नहीं दे रहा हूँ कोर्ट केस का, आखिर क्या हुआ, कोर्ट केस फाइल होने वाला था। तो फ्रेंड्स, मैं अपडेट इसलिए नहीं दे रहा था क्योंकि मुझे इसके रिगार्डिंग कोई खास अपडेट मिला नहीं था, और आप लोग जानते हैं जब तक मैं श्योर नहीं हो जाता हूं तब तक मैं किसी बात का अपडेट नहीं देता हूं। आप लोग लगातार कमेंट कर रहे थे मैं कहाँ चला गया, तबीयत ख़राब है, क्या बात है, कोई प्रॉब्लम है। तो फ्रेंड्स, ऐसा कुछ नहीं है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। बस इधर कोई ऐसा अपडेट था नहीं जो मुझे देना चाहिए था, इस वजह से मैं पिछले तीन चार दिन से कोई अपडेट नहीं दिया था। मैं आपको बताया था, शायद ट्यूसडे को मैं लास्ट वीडियो डाला था जिसमें बोला था कि आज हो सकता है कोर्ट केस फाइल। तो फ्रेंड्स, कोर्ट केस उस दिन फाइल नहीं हुआ है, ठीक है। जैसे पिछले बार भी हुआ था, आपको मालूम होगा कि कोर्ट केस फाइल होने में काफ़ी लंबा समय लगा था, डॉक्यूमेंटेशन में लंबा समय लगा था। तो इस बार भी कुछ ऐसा ही हुआ है और इस बार पूरा ये एक वीक बीत गया है, बट अभी तक कोर्ट केस फाइल नहीं हुआ है। तो अब कुछ लोग के मन में होगा कहीं कोर्ट केस ये महज एक अफवाह तो नहीं है, के-, केवल डराया तो नहीं जा रहा है। तो फ्रेंड्स, ऐसा बिल्कुल नहीं है, कोर्ट केस हंड्रेड परसेंट फाइल होगा, इसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है। कोर्ट केस जो है उम्मीद है आपका नेक्स्ट वीक में फाइल हो सकता है। आपको मालूम होगा वो केस जो था कैट में था और ये केस जो है हाई कोर्ट में होने जा रहा है। तो हाई कोर्ट कैट से बड़ा है, तो यहाँ प्रिपरेशन भी बड़ा करना होगा। और आपको मालूम होगा इस बार जो है पेटिशनर के पास पहले से बहुत ज़्यादा सबूत हैं। पिछले बार क्या था, अभी रिवाइज रिजल्ट नहीं आया था, इस बार रिवाइज रिजल्ट आ चुका है जो हर तरह से गलत है। आप चाहे नोटिफिकेशन से मिलाएंगे, किसी भी चीज़ से मिलाएंगे, हर जगह से वो गलत है। और जो लोग रिवाइज रिजल्ट में क्वालिफाई किए हैं, मैं उनसे बता ही चुका हूँ कि वो झूठा उम्मीद ना पालें, क्योंकि ये रेलवे ने जानबूझ के गलती किया है। अगर रेलवे को रिवाइज रिजल्ट देना ही था तो सही तरीके से देना था, अगर लेवल वाइज ही देना था तो लेवल वाइज ही दिया होता, बस बराबर बराबर बुलाया होता सारे लेवल में और कट ऑफ सभी जगह घटाया होता, न कि बढ़ाया होता। बट आप देख रहे हैं कहीं कहीं लेवल से इसके कट ऑफ बढ़ा दिए गए हैं, कहीं कहीं चेंज ही नहीं हुआ है, कहीं कहीं घटा है। क्या चल रहा है ये मामला? एक ही रेलवे है, एक ही रेलवे के सब बोर्ड है, सब में अलग-अलग रूल चल रहा है। बोर्ड की तो बात छोड़ दो, आप लेवल वाइज ही बात कर लो। एक ही एग्ज़ाम में चार पांच लेवल के आप एग्ज़ाम करा रहे हैं, उसी में अलग अलग रूल चला रहे हैं। कहीं बीस गुना बुला रहे हैं, कहीं तीस गुना बुला रहे हैं, कहीं पचास गुना बुला रहे हैं, कहीं दो सौ गुना बुला रहे हैं। ये कहाँ का रूल है? तो इस वजह से फ्रेंड्स जो है ये रिजल्ट तो हंड्रेड परसेंट इनवैलिड है, इसमें कोई डाउट नहीं है। बस आप लोग का सवाल ये रह रहा है क्या फिर से तब तीसरा कोई रिजल्ट आएगा या फिर पुराना रिजल्ट ही वैलिड हो जाएगा। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता चुका हूँ तीसरे रिजल्ट की अब कोई गुंजाइश नहीं दिख रही है, क्योंकि जो पेटिशनर है उनकी डिमांड ही वही है कि जो पहला रिजल्ट है उसी को वैलिड किया जाए और उससे स्टे हटाया जाए, क्योंकि वो नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग था, ठीक है।
तो मुझे तीसरे रिजल्ट की कहीं से भी कोई गुंजाइश नहीं दिखती है और ना ही जो रिवाइज रिजल्ट आया है उसके सही होने की गुंजाइश दिखती है, उसके बचने की गुंजाइश दिखती है। हर तरफ से यही इंडिकेशन मिल रहा है कि आपका जो फर्स्ट रिजल्ट था वही वैलिड माना जाएगा। अब आप लोग ये कह रहे हैं बहुत से लोग कि अगर ऐसा हो गया तो जो रिवाइज रिजल्ट में आए फिर से ट्रेन में आग लगाएंगे, ये करेंगे वो करेंगे। तो फ्रेंड्स, ट्रेन में आग लगा के आप रेलवे को झुका सकते हैं, कोर्ट को नहीं झुका सकते हैं, ठीक है। अगर कोर्ट से आदेश आ जाता है तो आप कुछ भी कर लेंगे, आपको दोबारा मौका नहीं मिलने वाला है। और अगर आप मौका चाहते हैं तो कोर्ट के माध्यम से ही हो पाएगा, क्योंकि कोर्ट के आदेश पर कोर्ट ही कुछ कर सकता है। ट्रेन को जलाने से कुछ नहीं होने वाला है। रेलवे के पास उसमें कोई पावर नहीं बच पाएगा कि रेलवे कुछ करेगा, कोर्ट के खिलाफ जाएगा। बहुत से लोग यही कह रहे हैं बार बार कि रेलवे के पास राइट है, अधिकार है कि अपना नोटिफिकेशन चेंज कर सकता है। सही बात है, चेंज कर सकता है, वो अपना वैकेंसी घटा सकता है, बढ़ा सकता है, कैंसिल कर सकता है, कुछ भी कर सकता है। बट ये नहीं कर सकता है कि आपको गलत तरीके से सिलेक्शन दे दे, ठीक है। आप लोग के अकॉर्डिंग तो ये हो गया, तब तो रेलवे कुछ भी कर सकता है, तो कह देगा रेलवे में पैसा लेकर सिलेक्शन दूंगा, तो ये पॉसिबल नहीं है ना। ये नोटिफिकेशन के बिल्कुल खिलाफ है। नोटिफिकेशन का हर एक रूल कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ है भाई। एक ही नोटिफिकेशन में अलग अलग तरीके से आप वैकेंसी को मतलब फिल कर रहे हैं, क्या मजाक चल रहा है। यानी कि आप सच में पैसा लेने का प्लान करा लास्ट में भीड़ बढ़ा करके सी बी टी वन सबको क्वालिफाई करा दिए ताकि पैसे से किसी को भी एडजस्ट कर लेंगे, तो ये तरीका गलत है। आपने सी बी टी वन लिया ही क्यों जब उसका कोई वैल्यू नहीं रह गया तो? जब आप यहाँ पर पाँच पाँच सौ गुना तक कहीं कहीं बुला लिए हैं, कहीं कहीं दो दो सौ गुना बुला लिए हैं, तो इसका मतलब क्या रह गया? टोटल संतावन लाख कैंडिडेट्स थे अपीयर, और आई थिंक टोटल बीस लाख तो आप बुला ही लिए हैं, तो फिर सी बी टी वन का वैल्यू ही कहाँ बचा? ये तो बिल्कुल गलत है ना, ऐसा नहीं होना चाहिए। सी बी टी वन कराना तो कुछ तो उसका वैल्यू होना चाहिए। यहाँ सात लाख की डिमांड की गई थी, ना कि बीस लाख की। सात लाख भी डिमांड किया गया था, तो इसका मतलब ये नहीं है कि सभी सात लाख को केवल लेवल फाइव या लेवल टू में भर दो। सारे लेवल में बराबर बराबर भरना था, जैसे कि पिछले बार आपने सारे लेवल का बराबर बराबर रिजल्ट दिया था। जब फर्स्ट टाइम रिजल्ट आया था तो सारे लेवल में बीस बीस गुना था और ओवरऑल काउंट करने पर वो लगभग ग्यारह बारह गुना कुछ आ रहा था, ठीक है। जिसको कैंडिडेट्स ने कहा कि यूनिकली काउंट करने पर कैंडिडेट संख्या काफ़ी कम है, ऐसा नहीं होना चाहिए। तीन लाख चौरासी हज़ार था तो वो आप काउंट कर सकते हैं कि वो कितना हो रहा था, ठीक है। तो ग्यारह बारह गुना ना होकर के उसे बीस गुना करना था केवल, तो उसको बीस गुना करने के लिए क्या करना था आपको? जो यहाँ पे बीस बीस गुना करने पर ग्यारह बारह गुना आ रहे थे उसको तीस तीस गुना कर दिए होते, बीस गुना ऑटोमेटिक हो गए थे, पैंतीस पैंतीस गुना कर दिए होते, लेकिन सभी में बराबर किए होते। अब यहाँ किसी में बीस गुना बुला रहे हैं, किसी में पचास गुना बुला रहे हैं, किसी में पाँच सौ गुना बुला रहे हैं, तो ये गलत है ना, ये बिल्कुल हर तरह से गलत है। जो मतलब मामला यही कारण है कि फिर से कोर्ट में जा रहा है और यही कारण है कि ये रिजल्ट जो है कैंसिल हो जाएगा, बच नहीं पाएगा। सिंपल सी बात यही है। अगर इन्होंने सही तरीके से रिजल्ट को रिवाइज़ किया होता तो कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ था, बट सही तरीके से रिजल्ट न रिवाइज़ करने के कारण अब बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो गया है, जिससे काफ़ी नुकसान होगा आप लोग को, आप खुद समझ लीजिए।
ये लोग जानबूझ करके वैकेंसी लटकाना चाहते हैं ताकि ऐसे लटकता रहे और फिर हमको नई वैकेंसी न निकालनी पड़े नेक्स्ट इलेक्शन में। और आप जानते ही हैं पिछले पाँच साल से कोई वैकेंसी आई भी नहीं है और इधर भी कोई उम्मीद दिख भी नहीं रहा क्योंकि ये लोग ऐसा ही कर रहे हैं, ये लोग जानबूझकर इसमें लेट लतीफ़ी कर रहे हैं, चाहे एनटीपीसी को ले चाहे ग्रुप डी को ले लीजिए। ग्रुप डी पर तो केस नहीं है, उसे आगे बढ़ा सकते थे, बट वहाँ पर क्या हुआ, लास्ट टाइम पर एजेंसी चेंज करके वैकेंसी को लटका दी, लास्ट टाइम पर वैकेंसी प्रोसेस चेंज करके वैकेंसी को लटका दिए। तो ये सब कुछ प्री प्लान है फ्रेंड्स, इसमें कुछ नया नहीं है। लेकिन यहाँ पर अब आप लोग का सवाल क्या है, क्या इससे एग्जाम में देरी होगी? तो फ्रेंड्स अभी कोर्ट केस फाइल नहीं हुआ है, अभी कोर्ट केस के बारे में पूरी जानकारी नहीं कि आगे क्या होगी, क्योंकि फ्यूचर फ्यूचर कोई नहीं जानता है। वैसे मैं आपको बता दूं, ये कोर्ट केस है, लोग बहुत जल्द जीत जाएंगे, तीन से चार हियरिंग में जीत जाएंगे और इसका इफेक्ट जो है एग्जाम पर पड़ने की बहुत कम उम्मीद है। एग्जाम किसी और कारण से देर हो सकता है, उसका मैं अलग चर्चा कर लूँगा, बट यहाँ पर क्या है, कोर्ट केस की वजह से एग्जाम में देरी अभी तक तो नहीं दिख रहा है, क्योंकि अगर नेक्स्ट वीक में कोर्ट केस फाइल हो जाता है तो उम्मीद है मई मंथ तक जो है कोर्ट केस, मई के या अप्रैल में ही हो सकता है कोर्ट केस खत्म हो जाए और लोग पिटीशन अपना जीत भी जाए, केस अपना जीत भी जाए। हाँ, अगर मई तक जाता है तो फिर जो लेवल सिक्स जो है आपका मई में होने वाला था वो रुक सकता है, ठीक है, यानी थोड़ा सा इसका इफेक्ट पड़ सकता है। और आप समझ सकते हैं अगर थोड़ा सा इफेक्ट पड़ेगा तो एक टीसीएस है, टीसीएस बहुत बिजी चलता है तो ज़्यादा लेट भी हो सकता है, बट अभी से कुछ भी कहना मुश्किल है। अगर आप सी बी टी टू का प्रिपरेशन करें तो प्रिपरेशन करते रहिए, ठीक है। हाँ, पोस्टपोनमेंट चांसेस कुछ और रीजन से दिख रहे हैं, वो हम अलग से चर्चा कर लेंगे, बट कोर्ट केस वजह से कहना भी मुश्किल है। कोर्ट केस को अभी इग्नोर करिए, ठीक है, इसको नेगलेक्ट करिए, इसके वजह से कोई एग्जाम पोस्टपोन होने वाला है। अभी कोर्ट केस को आपको आप ना ही मानिए, क्योंकि इसका एग्जाम पर अभी कोई इफेक्ट पड़ता दिख नहीं रहा है। जो भी इफेक्ट पड़ेगा, पड़ेगा केवल रिजल्ट पर पड़ेगा, वो भी रिवाइज रिजल्ट पर, ठीक है। जो पहले रिजल्ट में थे उनका तो आना ही आना, बहुत से लोग बाहर हो गए हैं तो फिर से वापस आएंगे ही आएंगे, उसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन जो रिवाइज रिजल्ट वाले हैं उनसे मैं यही कहूँगा, बहुत ज़्यादा उम्मीद ना पाले इस रिजल्ट से। ये बस क्या हुआ है, ये रिजल्ट आपके लिए नहीं है, ये कोचिंग इंस्टीट्यूट के लिए है, ठीक है, कोचिंग माफिया के लिए, क्योंकि कोर्स बेचने के लिए इतना रिजल्ट दिलवाए हैं ताकि अधिक से अधिक कैंडिडेट्स रहेंगे, अधिक से अधिक कोर्सेज उनके बिकेंगे, बाकी कुछ नहीं है। और आप लोग को सिलेक्शन ऐसे इतना आसानी से नहीं मिलने वाला है, ठीक है। ये सब कुछ फिक्स कर लिया गया है, सब कुछ पैसे पे लोग काम करेंगे, इसलिए इतना भीड़ बढ़ाए हैं। जो पैसा देगा वो सी बी टी टू क्वालिफाई करेगा, यही तरीका यहाँ पर चल रहा है, बाकी कुछ नहीं चल रहा है। अब कुछ लोगों को विश्वास नहीं होगा तो मैं प्रूफ भी दे दूंगा इसका बाद में, लेकिन यही चल रहा है सिचुएशन फ्रेंड्स। यही कारण अधिक से अधिक संख्या पास कराया गया है ताकि कोचिंग माफिया के भी कोर्सेज और बुक्स वगैरह बिक सके और रेलवे को भी फायदा हो सके, रेलवे भी पैसे पर नौकरी दे सके। बस यही चल रहा है, बाकी कुछ नहीं चल रहा है। बाकी जो भी अपडेट होगा मैं आपको अब बाद में दे दूंगा, बट अभी तक का यही अपडेट है कि अभी इस वीक जो है कोर्ट केस फाइल नहीं हुआ है डॉक्यूमेंटेशन की वजह से, नेक्स्ट वीक तक जो है कोर्ट केस फाइल होने की उम्मीद है, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी के लिए बस इतना ही। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।